हेलो एवरीवन, मैं निशा और आपके अपने यूट्यूब चैनल Nisha's Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप सबके साथ बना रही हूँ masala chicken biryani. तो प्लीज़ मेरी वीडियो को पूरा एंड तक देखना और अगर आपको मेरी ये रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और इसे लाइक शेयर भी करें। तो चलिए शुरू करते हैं masala chicken biryani बनाना। सबसे पहले हम लोग Chicken को मैरिनेट कर लेंगे। तो इसके लिए लेंगे एक बॉल और इसमें हम लोग ऐड करेंगे Chicken, जिसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। ये Chicken साढ़े सात सौ ग्राम है। इसमें डालेंगे Ginger Garlic Paste और डालेंगे Green Chili का Paste. तो जो मोटी वाली कम तीखी हरी मिर्च होती है, इसका Paste हमें बना लेना है। तो ये मैंने Paste बना लिया है और इसमें ऐड कर रही हूँ। इसमें डालेंगे नमक, धनिया पाउडर, सौंफ का पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला, कश्मीरी लाल मिर्च, जायफल का पाउडर, छोटी इलायची का पाउडर, फूड कलर, ऑयल, फ्रेश दही। अब इन सबको हम लोग मिक्स कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे अपने हाथों से ही इसको मिक्स कर रही हूँ, आप चाहें तो किसी स्पून से भी इसको मिक्स कर सकते हैं। बाकी हाथ से थोड़ा ज़्यादा अच्छे से ये मिक्स हो जाते हैं। मसालों को हम लोग Chicken के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे एक घंटे के लिए रखेंगे फ्रिज में मैरिनेट होने के लिए। इसके ऊपर हम लोग कोई प्लास्टिक कवर या फिर ढक्कन से इसे कवर करके फ्रिज में रख देंगे ताकि जो मसाले हैं वो Chicken में अच्छे से समा जाए। Chicken जब तक हमारा मैरिनेट हो रहा है तब तक हम लोग अपने चावलों को पका लेंगे। तो मैंने यहाँ पे बासमती चावल लिए हैं जिसे मैंने एक घंटे के लिए सोक करके रखा हुआ था। इस वाले कप से मैंने तीन कप चावल लिए हैं। आप इस Biryani को गोल्डन सेला चावल के साथ भी बना सकते हैं। अब हम एक पतीला लेंगे और इसमें मैंने लिया है तीन लीटर पानी। इसमें कुछ खड़े मसाले लिए हैं, छोटी इलायची, दालचीनी, फूल चक्री और बड़ी इलायची। वो इसमें मैं पानी में ऐड कर रही हूँ और इसमें डालेंगे तेज़पत्ता, ये है कुकिंग ऑयल, और इसमें डालेंगे नींबू का जूस। इसको डालने से हमारे जो चावल हैं वो आपस में चिपकते नहीं, बहुत ही खिले खिले बनते हैं। इसमें डालेंगे नमक और ये स्लिट की हुई हरी मिर्च। अब इसको ढक देंगे और जब पानी में एक बॉयल आ जाएगा तो उसके बाद हम इसमें अपने चावल ऐड करेंगे। देखिए पानी में हमारा बॉयल आ गया है। तो अब इसमें मैंने जो सोक करके राइस रखे थे उसको मैं ऐड कर रही हूँ। चावलों को हम लोग हाई फ्लेम पे टेन मिनट्स के लिए पकाएंगे, क्योंकि चावल हमें पूरा प्रॉपर कुक नहीं करना है, सिर्फ इसे हम लोग एट्टी परसेंट तक ही कुक करेंगे। बाकी जब हम Biryani को दम पे पकाएंगे तो उस टाइम पे ये चावल प्रॉपर कुक हो जाएंगे। तो इस टाइम पे हम इसे सिर्फ एट्टी परसेंट तक ही पकाएंगे। तो चेक कर लेते हैं चावल को। बासमती चावल को अस्सी परसेंट तक पकाने के लिए पूरे टेन मिनट्स लगते हैं। अगर आप इससे ज़्यादा टाइम तक पकाएंगे तो चावल आपके ओवर कुक हो जाएंगे, इसलिए चावल सिर्फ आप टेन मिनट तक ही पकाएं।
चावल हमारे बिल्कुल रेडी हैं, तो जो इसका एक्सेस वाटर है वो हम ड्रेन आउट कर देंगे और चावलों को रख देंगे एक साइड में। तो गैस की फ्लेम को हम लोग लो कर देंगे और इस पे ले लिया है मैंने एक पतीला जिसमें हम लोग अपना Chicken पकाएंगे। इसमें डाल रही हूँ मैं कुकिंग ऑयल, बारीक स्लाइस करे हुए प्याज और प्याज को हम लोग हाई फ्लेम पे कंटिन्यूसली चलाते हुए फ्राई करेंगे। प्याज का हल्का गोल्डन कलर आने तक इसे फ्राई कर लेना है। तो प्याज हमारे फ्राई हो गए हैं, इसे हम लोग बाहर निकाल लेंगे एक प्लेट पे। प्याज बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है तो आप इन प्याजों का यूज़ करें, नहीं तो आप इसे पूरी तरह से स्किप कर सकते हैं। थोड़े प्याज मैं पतीले में ही छोड़ दूंगी और इन प्याज को एक प्लेट में फैला के हम लोग रख देंगे साइड में ठंडा होने के लिए। तो इसी ऑयल में अब जो हमारा मैरिनेट किया हुआ Chicken है वो मैं ऐड कर रही हूँ। Chicken को हम लोग मीडियम फ्लेम पे कुक करेंगे 90% तक। बाकी का 10% हम लोग जब चावलों के साथ इसे दम लगाएंगे उस टाइम पे ये पक जाएगा। Chicken डालने के बाद हम लोग इसे हाई फ्लेम पे लगातार चलाते हुए 1 से 2 मिनट तक भूनेंगे। Chicken जब हमारा अच्छे से भुन जाए तो हम लोग गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इसे ढक के पकने देंगे। बीच-बीच में हम लोग इसको चेक भी करते रहेंगे ताकि जो Chicken है वो बर्तन में चिपके नहीं। अब इसे हम लोग एक ढक्कन से कवर कर देंगे। जब तक Chicken हमारा पक रहा है तब तक हम लोग एक फूड कलर तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया फूड कलर और इसमें डाल रही हूँ 2 टीस्पून केवड़ा वाटर। इसको कर लेंगे मिक्स। जो फूड कलर का यूज़ किया है ये Biryani में काफ़ी अच्छा कलर देगी और केवड़ा वाटर से बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी। चेक कर लेते हैं Chicken को। इसमें हमें कोई भी एक्स्ट्रा पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। दही जो अपना पानी रिलीज़ करेगी और जो भाप बनेगी उसी से ये Chicken पक जाएगा। Chicken को हमने मीडियम फ्लेम पे बीच-बीच में चलाते हुए पकाया है। तो Chicken हमारा रेडी है। अब इसके ऊपर हम चावलों की लेयर लगाएंगे। Chicken को हम लोग नीचे ही रखेंगे और उसके ऊपर से हम चावलों की लेयर लगा देंगे। इस Biryani को जब हम लोग दम पे पकाएंगे तो Chicken हमारा बहुत ही प्रॉपर तरीके से और बहुत ही अच्छा कुक होगा और जो चावल के दाने हैं वो बहुत ही खिले-खिले बनेंगे। चावलों की जब हम एक अच्छे से लेयर लगा दें तो इसके ऊपर से डालेंगे मोटी वाली हरी मिर्च जो कम तीखी होती है और इसके ऊपर डालेंगे हरी मिर्च का अचार। आप चाहें तो इस अचार को थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हैं। और जो प्याज हमने फ्राई करके रखे थे उन प्याजों को भी हम इसके ऊपर अच्छे से बिछा देंगे और इसके ऊपर हम लोग फिर से चावलों की लेयर लगाएंगे। तो जितने भी चावल बच गए हैं उसकी हम एक लेयर लगा देंगे अच्छी सी।
तो हाथ से थोड़ा सा चावलों को फैला देंगे। आप चाहें तो तेज़पत्ते को हटा भी सकते हैं, तो मैं भी यहाँ पे तेज़पत्ता हटा रही हूँ। और जो हमने फूड कलर बनाया था वो फूड कलर हम लोग इस तरीके से फैला देंगे चावल पे और एक एल्युमिनियम फॉइल से इसको अच्छे से कवर कर देंगे ताकि जो इसकी भाप है वो कहीं से निकले नहीं। और इसके ऊपर रख देंगे इसका एक ढक्कन। अब इस Biryani को हम लोग दम पे पकाएंगे। तो दम पे पकाने के लिए आप कोई भी तवा ले लीजिए और तवे को अच्छे से आप हाई फ्लेम पे गरम कर लीजिए। गरम होने के बाद गैस की फ्लेम को आप बिल्कुल लो कर दीजिए और पतीले को इसके ऊपर रख दीजिए। 30 से 35 मिनट तक हम इसे दम पे पकाएंगे। ऊपर से हम कोई हैवी चीज़ रख देंगे, तो मैंने एक बॉल में पानी भर के रख दिया है। पूरे 35 मिनट हो गए हैं Biryani को दम पे पकते हुए। तो अब हम इसे खोल लेते हैं। मैंने दम लगाने के लिए यहाँ पे एल्युमिनियम फॉइल का यूज़ किया है। अगर आपके पास एल्युमिनियम फॉइल नहीं है तो आप यहाँ पे कोई भी किचन टॉवल रख के भी इसको दम लगा सकते हैं। तो देखिए आप कितनी सुंदर Biryani हमारी बनी है, एकदम एक एक दाना खिला हुआ बना है। मैं आपको कड़छी डाल के भी दिखा देती हूँ, कोई दाना आपस में चिपका नहीं है, बहुत ही खिली खिली Biryani बनी है और Chicken के पीस भी हमारे अच्छे से पक गए हैं। चलिए अब इसको हम लोग एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो कैसी लगी आपको ये masala chicken biryani, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ ही साथ इसे लाइक और शेयर भी करना। और अगर आपने बेल आइकन के बटन को नहीं दबाया है तो प्लीज़ उसको आप दबा लीजिए, जिससे कि मैं कोई भी नई रेसिपी डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और मेरी कोई भी रेसिपी आपसे मिस ना हो। मिलेंगे बहुत ही जल्दी एक न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।